खान साब खड़े हो जाओ और खान साब आपके पास माइक पहुंचाओ हम आपको मंच पर नहीं बुलाएंगे वरना आपको लोग कमेंट्स करेंगे आपके लोग आपको परिशान करेंगे हम आपको बहुत बिनमरता पुरुवक बता दें कि हम बिलकुल भी किसी मजबया पंत के ब्रोधी नहीं है हम सिर्फ अपने सनातन धर्म के कट्टर है किसी भी मजबया और आपको सुनकर आश्चर लगेगा कि इसी मुंबई में लगबग सो मुसल्मान परिवार हमारे पर्मानेंट बागे सुर्धाम के डिवोटी है और मैंसे ये खान साब भी है ये तो कथा की तैयारियों में भी लगे है इनका माइक चालू करो खान साब का चैस श्यारा कल इन्होंने आसिरवाद मंज पर लिया खान साब ने आपके लिए तो मैं बहुत दिल में बसा हूँ लेकिन मेरी एक मन थी कि मैंने खुद एक मंदीर बनाया हूँ वजाओ ताहली और बाबा साहिप का एक मंदीर भी बनाया हूँ वाँ अब सिरीव आपकी भरोसे पर मैं जब से देख रहा हूता हूँ लेकिन मेरी अरजी लग गई आप सही में मेरे दिल में बस गए थैंक यू कान साब हम आपको प्रातना करें कि हम आपकी अरजी तो लगाएंगे ही लगाएंगे आप जिन दो लोगों को इस लाखों की भीड में से लेकर आएंगे हम बिफोर टाइम पहले परचा लिख कर रखेंगे परचा को हम बगल में रख देंगे और आप दो लोग किसी को भी पुरुस महला बूढ़े बच्चे लास्ट में खड़े बीच में बैठे बगल में बैठे सामने बैठे बी आईपी नॉन बी आईपी आपके परचा का छोड़ कर आप किन ही दो लोगों को लाएंगे पहले हम परचा लिख कर रखेंगे और आप जिनको लेकर आएंगे ये परचा उनहीं का निकलेगा और एक बाद हम इन परचों में नंबर डालेंगे नंबर एक नंबर दो और आप जिसको लाएंगे और जिसको यहां बैठवाएंगे वो पहले कुश्चन करेगा और आप जिस नंबर का परचा उसके लिए बोलेंगे उसी नंबर का परचा उसका निकलेगा अभी तक हम जिनको बुलाते रहे हो सकता है यह हमारे लोग हो लेकिन यह तो अपने धर्म के भी यह तो अपने दूसरे मजब के हैं लेकिन यह मानते सब को हैं तो आपको हमें लगता खांसाब पीछे जाना चाहिए यहां तो बी आईपी लोबी दर्सन करके ही आनंद ले रही है आप थोड़ा पीछे जाओ थोड़ी मसकत करो और पहले हम परचा लिख लें एक मिनेट आप खड़े रहना खांसाब अभी सोर मत बचाओ भगबार एक बात बोल दें तुमारे सोर मचाने से नहीं होना है हम जिनका परचा लिखेंगे ये उन्हीं को उठाएंगे हम जिनका परचा लिखेंगे ये उन्हीं को उठाएंगे इनकी चमता नहीं है कि हमारे परचे के बाहर उठा ले बैए और जो यहां आएगा जो पृष्ण बोलेगा वो पृष्ण भी वही बोलेगा जो हमारे पर्चे में लिखा होगा उसकी भी छमता नहीं है कि एक अक्षर यहां का वहां कर ले ये बागेस और हन्मान जी का दर्बार I am not हन्मान हम हन्मान जी नहीं है लेकर जो कहते कि सनातन में तागत नहीं होती है या ये पढ़ लेते हैं तुमारी ठटरी तिरी बद्य साब और तिरी बद्य साब आप इसको आप पढ़िये वहां से दूर से देखिए कितना नंबर लिखा है अगरे पुरे जलम चले जाएंगा लेकिन इतने दूर से नजर नहीं जाएगा खाली आपके नजर से नजर है आप जो हसते है वही मेरे पर नजर जा रहा ढकर आप कुछ भी दिखाएंगा लेका की भाब आपके ठीशान कर दिया आपने virtue दो आत्मिया अपने बो ले तो मैं पेने मेरे उन या यह यह यहां से ठर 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 के मीरी जमिर पैर पिए लिए यह एक नंबर है ना है लिया सबने ठीग यह अमने मोड़ा अच्छा दो नहीं तीन ले आव खान साब दो क्यों तीन लाव ये पहला पर्चा हमने ये रखा अभी रुकना है दूसरा और बना ले राम बाला जी साधू जी ये हमने एक और पर्चा लिखा पढ़िए सब लोग नमबर बताईए ये हमने मोडा ये हमने रखा एक और देखते हैं दम कितना बाजवे कातिल में आपकी तो अरजी लग नहीं है खान साब आप चिंता मत करो आपकी अरजी हम लगाएंगे और I like you आप हमारे अपने हो बहुत प्यारे हो आपने जो कल मंजबर आयों और आपने जो कल साब रखिए आप दुआ में मेरे याद रखिए महाराच जी मैं बैड़ जाता हूं क्योंकि मैं खुदी परेसान हो गया हूं आप कैसे जलते हो गए यह सब दुनिया और कैसे आप करते हो गए यह तो मैं तो आभी दो मीटी के लिए तो मेरी याददास खो जाएंगी मैं तो खुद परेसान हो गया आपने किस जेल बे दाल दिया मुझे क्योंकि यहां से भी आवा जा रही हमारे बास बैटे है करुजले साब उनका मैं इतना सेवा करता हूं हम तोस्ते हमारे साब और आगे बड़े और उनी के हाथ की नीचे मैं आज 40 साल से कर रहा हूं अरुनका सर पे हाथ है जब मैं यहां पर खड़ा हूं कितना अब बजेगी बीन नंबर है तीन हमने खान साब मेरा पाल मत खुली है मैं बहुत गरीब इंसान हूँ आप से मैंने पैचान गिया भी मैं हज जाके भी आया हूँ आज साथ साल हो रहा है हज जाके आया हूँ मेरी मम्मी को लेके बहुत अच्छा लेकर आपका परचा ना खोले आप भी कम नहीं हो चलो तीन लोग लाओ पीछे पहले जाओ आप लाओ ये दपती खाली परचा बने तीन अब बजेगी बीन सीता राम एक दो जने सिकॉर्टी में चले जाओ इनके संगे आद भी नहीं तो खीचेंगे इने के हमें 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 दोनों हाथ उठागे बोलो बागे सरधामे की सन्यासी बाबा की दिब दर्बार की अच्छा बताओ आनंदा रहा की नहीं हाँ जाओ सब की अलाय बलाय भग जावे तब तक अरजी बाले तो नहीं रहे गए बैठ जाओ अब चालू होगी कथा थोड़ी देर में कथा के सरुता कौन-कौन है अच्छा कल भी यहां कथा है कल कौन-कौन नहीं आएगा हाँ तठाओ अच्छा अच्छा उल्टा हो गया आएगा कौन-कौन आएगा हाँ तठाओ कल कौन-कौन आएगा हाँ तठाओ कौन-कौन आएगा पक्का जोड़ से बोलो पक्का पक्का बोलो बागे स्वर धामे की हनमान जी महराज की अभी भी कथा होनी है भैया जल्दी ले आओ बाबु भाई तीन लोग लेकर आओ पीछे चले आओ इनका माइक चालू कर दो बाबु भाई माइक चालू कर दो पीछे चले जाओ थोड़ा पीछे चले जाओ बाबु भाई थोड़ा जल्दी जाओ लोगों के चक्कर में मत पढ़ना इनका बोलो जल्दी जाओ मारल काल से एक अपंग आई है आप नहीं बताएंगे, आप तो जिन तीन लोगों को चुन कर लाओ, उन्हें आंगे हमारे पास मंज पर ले आओ, आप तो तीन लोग चुन लो, चाहे जैसे चुनो, अच्छे, खासे, आंगे वाले, पीछे वाले, थोड़ा बाबु भाई तेज चलो, तेज चलो, तेज चल इसलिए कायते हैं, गुरू के जक्कर मैंने फसना चाहिए, प्यारे, साधू जी हाँ, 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 ह साधू जी जब बाबू भाई लाएंगे उसी को जिसका हमने पर्चा बना के रख लिया है बैन क्या जी हो टोपी पहले भी दी खुश रहो लाओ अभी हम ये बाली पहने ये ठीक है ना हम ये बाद में पहन लेंगे अभी पहन ले लाओ अभी पहन ले दे आपने का खुश रहो चत्रपती बीर सबाजी महराजी की जै भवानी जै भवानी माइक लेंगे उसमें हम कर देंगे उपाय और आपका क्या निर्णा है वो तो बिल्कुल नहीं चाहें थी उनका जो अंतिम निर्णा है उन्होने मना माइक के बिना बोले एक मिनट के लिए बेटा बंद करना हम इस सारा करेंगे तब चालू करना माइक करेंगे तब चालू करेंगे झालू करेंगे तब चालू करेंगे साधू जी बाबु भाई वो तीन लोग का है आगे तीनों लोगों को मंच पर खड़ा करो बाबु भाई तुम वही माइक लिए रहना ठीक है बिल्कूल आप जब पेशी के लिए धाम पर आएंगे राखी ले आना ठीक बेंद खूश रहो चलो हाँ ठीक बेंद सब्सक्राइब भाई तुम्हें बुला रहता है घम जो बालो हो जाए तीनों परचा खुल जाएं ठीक बुलाओ राजस्थान से लेकर आएं राम कहा हैं वो तीनों लोग बाबु भाई कहा हैं पहुंचाईए उपर मंच पर ही पहुंचाईए आप आप पहुंच जाएं वहाँ छडवा दो फिर आप बापस पहुंच जाएं श्री राम जे राम आज हम आपको बताएं आज बारकरी समाज के साथ में महाप्रशात था हमारा यज़बान जी के घर परी कथा यज़बान जी के घर परी यहीं खड़े रहना है सिता राम कहो अरे साधू जी ओ साधू जी दोनों हाथ उठाके बोलो बागेश्वर्धामे की सन्यासी बाबा की गउमाता की भारत भूमी की सत्व सनातंधर्मे की अपने अपने मताई बाप की राम नाम भगवानी की बेटा यहीं बैठ जाओ तुम अब आप में बाबु भाई माइक लेलो आप किसको भेजना चाहेते पहले नंबर पर आईए बहन यहां बैठ जाईए आप बाबु भाई एक से लेकर तीन नंबर तक के परचा है यह अपने भाई को लेकर आई है आप इनके लिए कौन से नंबर का परचा खुलवाना चाहते हैं आप जिस नंबर का बोलेंगे इनका पृष्ण उसी नंबर के परचे में निकलेगा और बिचित्र बात यह है कि आप वही नंबर बोलेंगे जिस नंबर में इनका लिखा होगा आप एक बोलो दो बोलो तीन बोलो जो आपकी मरजीशू बोलो महराज जी मुझे समा कर दीजिए यह काम आप ही करिए क्योंकि मेरे से यह काम नहीं हो सकता है क्योंकि मैं अभी समझ गया हूँ क्योंकि आप मुझे बहुत बड़ा संकट में डालेंगे और यह आपके परचाइज से लिखा लेगा किया मैंने तीन लोग लेखा कि दिया हूँ आपके पास अब तुम्हें यतना भी बोल दो कोई संकट नहीं तुम्हारा सब संकट तुम्हारे पास संकट हैं हम संकट मोचन के नजदीग बैठे ना आप बोलो कौन सा नंबर दो नंबर जी लिकाजिए दो नंबर दो नंबर फाइनल तीन तो नहीं एक तो नहीं मुझे चक्कर आजाएंगा बाइस एक मार बाबु गाई के लिए ताली बजा हो जड़ा है बहुत प्यारा आदमी लीजिए दो नंबर कहां गए ये तीन नंबर है ये ये दो नंबर है ये दो नंबर बगवान कैमरा पर कितना नंबर है कितना है बहुत अच्छे से किसी को यहां पिसे बताया तो नहीं किसी ने पूछा तो नहीं ठीक पड़िए अब ऐसे पूछने में घर का बिगटन दूर होगा पित्र दोस के कारण भाई को सुन्पन बना हुआ है कृष्णा नाम है चल नहीं पाता नसे टे पड़िये माइक से बोलिये यही बिसाने कराएं और समय लगेगा इसको जटका भी बनते हैं नसें टेडी हो गई है डॉक्टर ने कहा ला इलाज है कोई इसकी दबा नहीं है डॉक्टरी सलाय थेरेपी आप ले सकते हैं मंतर चिकित्सा की विधान हम धाम से प्रारंब करें करेंगे समय जरूर लगेगा और जो एक ब्यक्ति ने कम आयू बताई है यह भी मुर्खता है जाव बाला जी कृपा करेंगे मेरी मम्मी का भी प्रतेवेद खराब रहता है परिवार में जग्दे को जगड़ा होता रहता है मम्मी को की उमर हो गया तड़ा एक में गाट बनी मा को भी माइक लो मा को गाट बनी है मा को पुरे स्रीय में दिक्कत है उस पर भी लाब होगा धाम की नियम शुरू कर दें और आज ही हम कि यह सामने भाई को वहां करिए हैं पहले आप अरजी यहां करो बस बेंग मुठी बंदवाई है आप अपनी बांद लीजिए बेंग कि शरीर में इसके सामर्थता बढ़ाई जाए और तेज प्रभाव किया जाए और तेज प्रभाव किया जाए सेनापती अब पैरों में बढ़ाई जाए पैरों में सामर्थता बढ़ाई जाए बेंग जड़ा तुम पीछे बैठों और प्रभाव किया जाए अब तुम सरीर में हाथ फेरो बेहन इनके पैर के अंग उठा तक फेरों पैर के अंग उठा तक फेरों मा को भी गाट बनी शरीर में दिक्कत बनी मा भी आपकी बीमार है और घर पर कलेश भी बहुत मचा है ये दो आपके अन्य प्रशन है बाकी इन प्रशनों को भी जोड़कर हमने मंत लिखा तीन माला धाम की पेसी जाओ आज से ही इसको लाब होना प्रारम होगा समय बहुत लगेगा बाला जी की पेरिणा उनुशार लेकिन ठीक हो जाएगा अशिल्वां नेक्ष्ट आप अंद्रविस्वास में तो नहीं पड़ गई परचा एकदम ठीक कोई बात गलत खुश रहों नेक्ष्ट भेज दीजें अब भूती बहां से लेना है और एक प्रियोग और करवाना है बहां से बैठो मा यहां बैठो मा कहां से आई मा माइक ले लो आप डानुशाई है ऐसे बैठो उस तरब मूँ कर लो मा जी माँ मेरा बेटा और मेरी बेटी की बहुत परिशानी होजे क्या हो गया है क्या इसा हो गया है कोई बात इनको बाबु भाई हाँ हाँ ठीक है अभी अभी रहने दो उनको अभी रहने दो बाद में पगड़ी बालों को बुला लेंगे हम हम बाद में बुला लेंगे हम जो राजस्थान बाली है न उन्हें बैठार दीजे हम बाद में बुला लेते हैं पहले धरबार की अरजी लग जाए हाँ बाबु भाई इनके लिए कौनसा नंबर बुलाएं एक नंबर दीजिए उनके लिए एक नंबर ने बेटी तुमारी याद कर रहे थी बाबाजी को मिला दे खोई बात नहीं माँ पढ़ना ज़रा कितना नंबर है मैं यह नजदीका हो आप पढ़ लिंखी हो थोड़ा थोड़ा अच्छा पढ़ना आता है आपके मन में दो प्रशन गूंज रहे बच्चों की बीमारी वा डिप्रेशन बालक को बना हुआ है तनाव रोक से गृशित हैं दबा बंद हो जाए ऐसी अरजी लेकर आई है दौनों बच्चे स्वस्त होंगे बालक पर मूल कर पाहोगी आशी लबाद है इनकी दबा के लिए हम एक चीज दे रहे हैं यह मंत्रम ने लिखा ओम, स्रीम, एम आँगे नहीं पढ़ेंगे ताकि गोपनीता बनी रहे इसकी तीन माला करने श्रीम, एम बस बाद में माइक से नहीं पढ़ते हैं हमें भभूती दीजे, हम एक प्रियोग कर देते हैं, आप उसको पहुँचाईए, मेडिशन को चलने दीजे, हमारे पास जो मंत्रच कित्सा बाला जी की है, जिस मंत्रच कित्सा से बल से लाब होता है, एक बार जाड़ा लगवाने के लिए आप धाम ले आना, पूर्टया दवा बंद होगी, अभी दवा चालू रखना, डॉक्टर अपने आप बोलेगा कि अब दवा की जरूरत नहीं है, धाम यहां ने, धाम उनको आसिरवान, मा ये भभूती ले लो, खुश रो, आईए अंगला, सिताराम, वहाँ पहुचा, बैठो बगमान, माइक लो आप, कहां से हैं, नजदी का जाओ, पहली बार आए हैं, थोड़ा नजदी का जाओ, ताकी पर्चा पुरू, तो आप भरोसा करते हैं कि कोई ऐसी बिधा या ऐसी पद्धती या ऐसी कोई सिध्धी है, जो पहले से लिखवा द देती हो पर्चे पर और व्यक्तिक के वो रस्ता दे करके काम सफल करवा देती है, जी उसका नाम क्या है, ठीक है, एक नाम और है कुछ क्या उसका, ठीक है, अच्छा, कौन है वो तुमा एक आपका भी इसमें प्रश्न लिखा गलत हो तो आप मना कर देना सही हो तो स्वीकार करना स्वास्त ठीक नहीं पैर दर्द बनता है आप परिशान है नाती पर क्रपा होगी वह चल नहीं पाता है सुन पन है कार में रुकावट है वैश्णवई ठीक हो जाएगा धाम की माइक कैसे करो ना माइक मूझ से लगा के कैसा है यह सरो बरोबर है यह सब ठीक है यह जो पता है सादू जी अच्छा बैश्णों माता की क्रपा से हुआ था डॉक्टरों को बहुत दिखवा लिया है नसों में टेडा पन ब्रेन में सैल्स की कमी जाच जो हमने अभी की है तो हमारी जाच में ब्रेन में सैल्स की कमी बताई गई है धाम की पेशी शुरू कर दीजे निश्चत रूप से आराम लगेगा आप चिंता ना करें आशिरवा बैठीए हमारा मजा की ये सुभाव है बुरा मत मानना क्योंकि हम भी एक बार टकला थे हम तम पर क्या है सेंगे हमारा सुभाव है अच्छा लोग हमसे कहते हैं लोग हमसे कहने लगते हैं गुरू जी आप गंभीर हो जाओ आप बताओ हम गंभीर हो जाए ऐसे ही ठीक है जैसे हैं हम जैसे हैं तुम्हारे हैं बस तुम लोग जाना हम जैसे भी हैं हमें जूट और छलकपट नहीं आता है अब लोग बना उटी चहरा बनाते है हमें वो जैसे कई लोग ऐसे हुदे हमसे ये नहीं बनता है हम तो जो है सो है सिताराम माइक लीज़े कहां से है यहीं से पड़े लिखे तो हो हाँ सादू जी हमने लिख लिया जो हमें आग गया लगी आप प्रशन करो बेपड़ाई में मनने लगते है नजदी का जाओ थोड़ा सा क्यों नहीं लगता ठीक है एंसों कहा दें कि मूबाइल जादा चलाती है माइक उठा लो हाँ और पूछ मूँ ठीक है आपके साथ में कुई है कौन-कौन है चाचाओ चाची हमने ऐसा लिखा आप उननती करेंगे अभी मनुचाटत है परिवार में कलेस बना हुआ है बहुत लडाई मची हुई है उठा पटक बहुत मची हुई है कलेस की प्रमुक अरजी है दूसरी अरजी मनुचाटत है मूबाइल का प्रियोग जादा करते हैं सिरका दर्द प्रारंब हो गया है बराबर है परिवार वाले भी इसी बात पर तुम्हें डाटते है तुम नहीं मानते हो कुछ आदते हैं तो तुम से छूट नहीं रही उन आदतों को हम माईक से नहीं बोलेंगे लिखकर पढ़वा देते हैं आपको चलना है हम केबल मंत्र चिकित्सा कर सकते हैं लेकिन हमें जो आपके भावों को देख करके लग रहा है कि आप 6-7 महीने में फुल कॉन्फिदेंस के साथ पढ़ाई पर फोकस करने लगेंगे ये आशीरबाद है घर में बहुत उठाप अटक मस्ती है अच्छा पहले कहीं हो रहे हैं दिन नहीं है दो निमास है कुल देउता कहीं हो रहा हैं आपके चाचु को बता होगा साधू जी बाद में बुला ले ना हम तुमको पूरा लिख के दे देते हैं एक तो तुम्हारे घर में दो चीज़े हम तुम्हारे घर से हट वाएंगे बुरा मत वान ना हम बोलेंगे नहीं ये तुम्हारी कमी है ये तुम बहुत करते हो ठीक है इसको तुम्हें बंद करना है यह तुम्हें भी पता है कमी है अपनी लेकिन हम बता रहे हैं यह तुम्हारी कमी है इसको बंद करना यह तुम्हारे पर फूटा हुआ यह इनका चित्र रखा है हम नाम नहीं लेंगे इनका जल्दी में लिखे हैं यहां लिख लेते हैं ठीक है और जरूरी नहीं अब इतने से ही समझ जाओ जाओ अपने घर पर एक लाल जंडी लगाओ धाम की तुम पेशी प्रारंब करो पढ़ने में मन लगेगा आशिरबाद है आशिरबाद है